नमस्कार, मैं हूं शिखरदीप और आप देख रहे हैं GBN24। कर्नाटक में हनुमान ध्वज को उतारने पर मचा बवाल। बीजेपी, जेडीएस, ग्रामवासी और हिंदू संगठनों ने विरोध प्रदर्शन शुरू कर दिया है। दरअसल मंड्या जिले के केरेगोटू गांव में एक राम मंदिर है जिसे रंग मंदिर कहा जाता है। पिछले कई सालों से उस मंदिर के सामने एक 108 फीट ऊंचा स्तंभ है जिस पर हनुमान ध्वज लहराता है। लेकिन बीते रविवार को जिला प्रशासन अधिकारी उस स्तंभ से हनुमान ध्वज को उतारने के लिए मंदिर के बाहर बने स्तंभ के पास पहुंचे। प्रशासन के इस कार्रवाई से गांव के लोग काफी नाराज हो गए हैं और इसका विरोध प्रदर्शन करने के लिए वहां पर भारी संख्या में पहुंच गए। प्रशासन ने नाराज लोगों की भीड़ को वहां से हटाने के लिए लाठीचार्ज भी किया और इसके बाद स्तंभ से हनुमान ध्वज हटाकर वहां tiranga फहरा दिया गया। प्रशासन की इस कार्रवाई के खिलाफ भाजपा और जेडीएस समेत हिंदू संगठन के सदस्य भी मैदान में उतर गए हैं और विरोध प्रदर्शन करना शुरू कर दिया है। मामला लगातार तूल पकड़ता जा रहा है और धीरे धीरे विरोध करने वाले लोगों की संख्या भी बढ़ती जा रही है। देखना होगा कि अब आगे की कार्रवाई क्या होती है। क्या प्रशासन एक बार फिर से लाठीचार्ज करेगा? क्या लोगों को समझा बुझाकर किसी तरह मनाया जाएगा?
जिला प्रशासन की इस कार्रवाई से गांव के लोग काफी नाराज हैं। कोरेगोटू गांव के लोगों ने अपनी नाराजगी जताने के लिए गांव से लेकर कलेक्टर ऑफिस तक मार्च किया। इस मार्च का नेतृत्व भाजपा के पूर्व विधायक प्रतिम गौड़ा ने किया। इतना ही नहीं, भाजपा ने इस घटना के खिलाफ राज्य के अलग अलग क्षेत्रों में भी विरोध प्रदर्शन किया। वहीं इस मामले में जिला प्रशासन का कहना है कि जिस जगह पर स्तंभ बना हुआ है वो सरकारी जमीन है। प्रशासन ने कुछ शर्तों के साथ पंचायत को वहां पर स्तंभ बनाने के लिए एनओसी दिया था। इन शर्तों में अहम शर्त ये थी कि यहां पर किसी भी तरह की धार्मिक या राजनीतिक झंडा नहीं फहराया जाएगा। इस स्थान पर सिर्फ tiranga या फिर राज्य ध्वज फहराया जा सकता है। अधिकारियों ने आगे बताया कि इन सभी शर्तों को स्वीकार करने वाली चिट्ठी और पंचायत की अंडरटेकिंग हमारे पास है। बता दें कि 22 जनवरी को रामलला की मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा के दिन वहां हनुमान ध्वज लहराया गया, मगर किसी ने आपत्ति नहीं की। 26 जनवरी को पंचायत ने यहां tiranga फहराया और शाम को उतार दिया। 27 जनवरी को यहां हनुमान ध्वज देखकर कुछ लोगों को आपत्ति हुई, जिसके बाद ये कार्रवाई की गई। वहीं इस मामले में गांव वालों का मानना है कि स्थानीय एमएलए रवि गानिगा, जो कांग्रेस पार्टी के हैं, उनके कहने पर ही हनुमान ध्वज उतारा गया। बता दें कि मामले की गंभीरता को देखते हुए राज्य के मुख्यमंत्री द्वारा वहां पुलिस बल का प्रयोग करते हुए ध्वज फहराने के निर्देश दिए गए।
अभी के लिए बस इतना ही। ऐसी ही तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहे GBN24।